हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक होममेट हेयर ग्रोथ ऑईल बनाना सिखाऊंगी जिसको यूज़ करने से आपके बालों की ग्रोथ तेजी से होगी यानि कि अगर आप अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं ठिकनेस देना चाहते हैं और साथ ही अगर आपके बाल बहुत ज़ादा जढ़ रहे हैं और डेंडरिफ के प्रॉब्लम हो रही है तो इसे यूज़ करने से आपको ज़रूर पायदा मिलेगा और सबसे च्छी बात यह है यह ऐसी चीज़ों से बना है जो कि आपके घर में असानी से मिल भी जाती है तो इस हेयर ओयल को आप कैसे बनाएंगे और कैसे यूज़ करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी तो इसलिए कोई स्टेप मिसमत करिएगा मगर उस्ते पहले फ्रेंड्स आप मे इंच अद्रक का तुकड़ा और इसको आप काट लीजिए यहां मैं अद्रक इतले यूज़ कर रही हूं क्योंकि अद्रक में मैगनेशियम, पोटेशियम, फॉस्फोरस और विटामिन होते हैं जो हमारे बालों को स्ट्रॉंग, हेल्दियर और शाहिनियर बनाते हैं साथ ही हेर ग्रोथ के लिए बहुत जादा जरूरी है, साथ ही गालिक यूज़ करने से हेर लॉस, हेर फॉल और डेंडरफ की परिशानी से भी आपको छुटकारा मिलता है, और आयरन होने के कारण यह हमारी हेर ग्रोथ को बहुत जादा बढ़ाता भी है, अब आप लैसुन और इसमें डाल कर इसका जूस निकालने, यहाँ पर हम लैसुन और अद्रक्स का जूस निकाल रहे हैं इस तरह से, जूस निकलने के बाद यह तयार है, यह लगबग दो चम्मच जूस होगा, यानि टू टेबल स्पून यहाँ पर मैं जूस यूस कर रही हूँ, इसके बाद मै इसमें यूस करूंगी, यह गुड़ वाइप्स का ओलिव ओल, जो कि कोल्ड कमप्रेज्ट ओलिव ओल है, यह आपको यहाँ पर फो टेबल स्पून डालना है, अगर आपके पास ओलिव ओल यानि जैतुम का तेल नहीं है, तो आप को कोनट ओल भी यूस कर सकते हैं, इसके बाद आप इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, यहाँ पर मैं ओलिव ओल इसलिए यूज कर रही हूं, क्योंकि ओलिव ओल में विटामिन A और E बहुत अच्छी मातरा में होता है, साथ ही इसमें एंटी ऑक्सिदेंट्स पाय जाते हैं, जो हमारे बालों को बहुत अच्छे से मॉस्टराइज करते हैं, बालों में शाइन देते हैं, साथ ही डैंडरफ और इसलिटेंट्स की प्रॉबलम से भी हमें छुटकारा दिलाते हैं, अभी इसमें मैं एक चीज और एड़ करूंगी, जो कि है एसेंशल ओल, यह रोजमेरी एसेंशल ओल है, यह भी मैं यहाँ पर हेर लॉस की प्रॉबलम ठीक होने लगती है, इसमें आपको 6-7 डॉप्स रोजमेरी एसेंशल ओल की डालनी है, फिर इसको अच्छे से मिक्स करना है, और अब आपका यह DIY यानि होममेड हेर ग्रोथ ओल रेडी है लगाने के लिए, इस ओल को आप नॉर्मल ओल की तरह अपन में कम से कम दो बार जरूर लगाएं तो इससे आपको फाइदा जरूर मिलेगा, इसे यूज करने से आपके hair fall, hair loss, dandruff, it is scalp की problem ठीक होगी ही, साथ ही अगर आपके बाल हूखे बेजान हो रहे हैं तो वो भी soft, smooth और manageable बनेंगे, तो इसको यूज करिए, फिर मुझे comment box में ब follow कर सकते हैं, और जादा updates के लिए, तो जल्द जल्दी मुझे हाँ follow करिए, और एक और बात अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लीजिए जिससे की चैनल की latest information आपको मिलती रहे, मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आओंगी, तब तक के लिए, bye bye and take care झालर!